आज मैं आपको टू एर बेबी का फेरी फ्लॉग की कटिंग और स्टीचिंग दिखाऊंगी जो के बहुत ही इजी मेथड है बस आप बगार स्किप किये इसकी कटिंग को देखिये और स्टीचिंग को समझिए तो सबसे पहले मैंने एक छकौर पीस लियाए चारों तरफ से यह चकौर है क्योंकि इसको मैं इनर के तोर पे पहले आपको यह बता देती हूँ पहले मैं इनर की कटिंग कर रही हूं बिलकुर round shape में ये मैंने 19 इंच का हर तरफ से 19 इंच का लिया है ये 4 फॉल्ड है क्योंकि इसका circle बिलकुर बगयर जोड का बनेगा क्योंकि जो मैं net के नीचे circle लगाऊंगी ये वो inner है इसकी बिलकुर round shape में cutting होगी उसके बाद विवर्ट मैं state इसके उपर की फ्रील लगाऊंगी चाहे तो आप इसमें उपर की फ्रील भी अमरेला लुक में लगा सकती हैं क्योंकि मैंने इसमें फ्लेयर बहुत ज्यादा रखनी हैं क्योंकि यह फैरी फ्रॉक बना रही हूं और इसलिए मैंने इसकी उपर की फ्रील स्टेट लिए इसकी लेंट यानि के इससे दो इंच या एक इंच आप बढ़ी लें जो हम इनर लगा रहे हैं तो वीवर्स क्यूंकि ये कटिंग के बाद थोड़ी सी नीचे होना बहुत जरूरी है इसकी फिलेर का इसकी फिलेर की विर्था जितनी आपकी लेंट यानि के आपके पास कपड़ा आप फिलेर उतने ज्यादा रख सकते हैं मेरे पास तकरीबन जितना फैबरीक था मैंने उसकी एक फिलेर बना लिये एक काफी लंबी चोड़ी बन गई है इसकी फिलेर ज्यादा बनेंगी इसलिए इसकी कोई लेंट की या विर्थ की कोई मैंने वो लिम्ट नहीं रखी खा करेला कटिंग बहुत इजी मेथड से दिखाई है आप सेम इसी इंदास से काटेंगी बिगनर्द हैं तो निशान लगा लें वरना इसको फोर फोल्ड करकर आप राउंड शेम में भी कट कर सकती हैं जैसे पुरकार की तरह निशान लगता है सेम इसी तरीके से आप निशान लगाएं क्योंके विवर्ज इसका फैबरिक में थोड़ा सा बारिक सिल्क लिए तो नीचे शाइनिंग आएगी इसमें हमने फिलावरों को अटैज करना है गिलू गन की मदद से तो ये फ्रॉग बहुत प्यारा होगा क्योंके मार्किट से जो फिलावर हमें मिल जाते हैं पंच की शकल में ये देखें मेरे काफी सारे कलरों में बहुभ सारे फैरी लुक देने के लिए अगर आपके घर मे तो इस्तमाल ना आते हो आब वह भी उज़ कर सकते जा अब इसकी रांड शेप की कटिंग देखिए वीवर्ज उपर जो बोडी की हमने वेस्ट कट करनी है वो आप बेबी की वेस्ट के मताबिक दाइरा यानि सर्कल कट करें यानि कि मैंने 3.5 लिया है अगर आप 4 पॉइंट भी ले ले लेकिन पहले थोड़ी सी कम कट करें अगर आपको लगे कम है तो आप फिर एक्स्ट्रा कटिंग करें अगर आपने प्लेट्स देनी है तो आप बड़ी भी कटिंग कर सकते है उससे फिलेर बहुत ज्यादा बन जाएंगी लेकिन मैंने पूरी-पूरी रखनी है वेस्ट तो इसलिए मैं दाइरा कट करने लग लग जो देखें वीवर्ज मैंने सरकर रेडी कर लिया है अब इसकी पी को नीचे से आपने मुडाई करवानी है पहले क्यूंकि हमने जो फिलावर लगाने है इसमें गिलूगन की मदद से टैज करनी है उसके लिए हमारा ये अम्रेला कट नीट होना बहुत जरूरी है हम गिलूगन की मदद से ये फिलावर इसके पूरे राउंड में ऐसे बिल्कुल इसी शेप में लगाते हुए जाएंगे उसके बार जो उपर की नेट मैंने आपको कट करके दिखाई है उसमें प्लेट्स दे लेंगे सारी फिलेर में उसके बाद बोड़ से इसको टैज करेंगे विवर सबसे पहले आपने नेट बोड़ी को टैज करना है फिर आपने अम्रेला जिस पर मैंने फिलावर लगाए हुए उसको टैज करना है उसके बाद हम इसके अंदर कैन कैन का इस्तमाल करेंगे वो भी मैं आपको दिखाती हूँ पहले अब मैं आ यानि 14 इंच डबल फॉल्ड और बैक साइड की 11 इंच हमारे सिलिट इसमें फॉल्ड होंगे तो वह हमने 99 इंच की लिए है चाहिए 8.5 की भी ले सकते हैं इसमें हम तकरीबन शोल्डर की लेंगे 5 पॉइंट यानि 5 इंच 5 इंच का हमने शोल्डर लेना है और 5 इंच के ही हमने इसमें आर्म होल की कटिंग करनी है चाहिए तो आफ 4 एंड हाफ भी ले सकते हैं क्योंकि जिस बेबी का हम बना रहे हैं वो बहुत वीक सी है तो उसके लिए हम आर्म होल की कटिंग 4 एंड 5 पॉइंट लेंगे और इसकी वेस्ट की फिटिंग लेंगे तक्रीवन 6 इंच डबल फॉल्ट विवर्स और इसकी फिटिंग के बार आपने इसकी नेक लाइन भी तक्रीवन 2 इंच आपने डीप करनी है फरंट की आप 3 इंच कर लें बैक साइड की 2 इंच कर लें सिलाई का मार्जन प्लीज आदा इंच एक्स्ट्रा लाजमी रखें और उपर से हाफ इंच आपने किर्चा कट करना है और नीचे से भी थोड़ा सा राव शेप में और फरंट का गला थोड़ा सा डीप कटिंग करना है बैक नेक लाइन से विवर्स ये देखें मैंने इसकी कटिंग कर लिए ऊपर मैंने नेट रखने नेट रखने से पहले विवर्स फिलावर को पहले। धैज करूंगा गिलू गंद से इसकी डिजाइनिंग जब मैं करूंगी आप देख लीजिएगा किस तरीके से करनी है आपको जैसे अच्छी लगे ये कर लें उसके बाद इस नेट को आपने ऐसे अटेच कर देना है सिलाई लगा कर पूरी नेट को उसके बाद वीवर अंदर की लाइनिंग आप चाहें तो कोटन की लगा सकते हैं सिल्क की लगा सकते हैं चाहें आप पाइपिन का इस्तमाल कर सकते हैं डबल लाइनिंग लगाने से अंदर बेबी को ये होगा ये नेट नहीं चुबेगी हम कोटन फैबरिक की इसमें बोडी अटेच करेंगे गुम सिलाई में तो अब इसके सरकल में लगाते हुए मैं आपको थोड़ा सा दिखाऊंगी फिर कंप्लीट करने के बाद भी दिखाऊंगी यह देखें मैंने कुछ फिलावर ऐसे बगैर गिलुगन के सेट की हैं आपको दिखाने के लिए पहले फिलावर की आपने यह टोटल जो इसमें नीचे च्छोट च्छोटी चीह लगने इसको अलग करना है क्योंकि जब हम फिलावर इसके साथ अटैज करेंगे तो यह सही से नहीं होगा इसलिए वीवर्ज इसकी पैटल्स को सबको अलग करना है फिर गिलुगन की मतदद से इसको अलग साथ अटैज करना है आप तिमाम पैटल्स को एक दूसरे के साथ गिलुगन से अटैज कर लें ताके हमारा फिलावर अपनी शेप पर आ जाए उसके बाद आपने जहां दहां लगानी है यह देखें मैं उस चगा गिलुगन लगाते जाओंगी और फिलावर को अटैज करना है तरतीर होंगी पैले से इसको टैज कर लें चाय बाद में फिलावर का एक सरकल आपने तरतीर से बनाना है फरंट और वैक तक दिमाम पर यह देखें मैंने पहले से इसको सेट कर दिया है उसके बाद मैंने गिलुगन लगा दी है इस तरीके से मुझे लगाने में असानी रह अब आपने जिस जगा लगाने हूँ सैट करते चाएं लेकिन आपने पहले नीचे सरकल को फोल्ड करना यह बात याद रखें दैसा मैने यह नीचे से फोल्ड किया है उसके बाद आपने जब गिलू गं लगाएं तो नीचे आपने शीट लाजमी बिछानी है ताके गीलू हमारा कपड़े के साथ रटाच ना पूलाए ये देखें वीवर्स मैंने राउंड शेम में ये फिलावर लगाने शुरू की हैं आपको अब ये पूरा दाइरे में इसी तरह आपको पूरे राउंड शेम में फिलावर लगाकर कमप्लेट करकर मैं दिखाते हूँ ये देखें वीवर्स मैंने तिमाम फिलावर सरकल में लगा लिए और ये बहुती प्यारे तरीके से लग रहे हैं पूरे सरकल में ये मैंने इस तरीके से अटेच कियें अब इसी तरह इसकी बोड़ी को भी हम इसी तरह तियार करेंगे जिस तरह हमने ये सरकल तियार किया है ये देखें वीवर्स हमने बोड़ी के फरंट और बैक के शॉल्डर अलग-अलग तीनों के सी लिए और उसके बार नेक लाइन और पीछे का सी लिट उसको सीधा कर लिए टक लगा कर जैसा कि हमारी वीडियो में आप इसको देख सकते है कि किस तरह हमने गुम सिलाई में सी आ है अब हमने इसके कांदों को भी ऐसे ही सीना है गुम सिलाई में लेकिन उससे पहले मैं आपको इसमें फिलावर लगाने की ट्रिक भी बता देखती हूँ और इसको ऐसे बुम सिलाई में सीना है दुबारा है वीडियो मैं आपको दिखाती हूँ यह देखे आपको समझ आ जाएगी आपने इसी साइड से रोंग साइड से उठा कर तूसरी साइड से ऐसे सिलाई लगा देनी है और उसके बाद इसको अंदर की साइड से यह सीधा हो जाएगा वीडियो में भी आप देख सकते हैं इसको हमने किस तरीके से टैच किया इससे पहले मैं आपको फुलावर लगाने का तरीका दिखाते हूँ देखें वीडियो मैंने इसलिए नेट पहले अटैच नहीं की थी जैसा कि आपको पताया इसमें मैंने फुलावर लगाने थे आप पहले फुलावर की डिजाइनिंग सेट कर लें फिर उसके बाद नीचे गिलू लगाते जाएं एदेखें वीडियो जिस तरीके से भी आपने फुलावर की पेटी पर डिजाइनिंग करनी है आपने ज्यादा ज्यादा गिलू लगाना है ताके जब हम इसे फुलावर को कभी वाज करें तो हमारा पाइदार काम हो वीवर्स डिजाइनिंग किसी भी तरह की कर लें, बेबीस पर तिमाम तरह की डिजाइनिंग बहुत प्यारी लगती है लेकिन एक बार का ख्यार रखें, फ्लावर्स सारे अलग-अलग पैटल्स करें, क्योंकि इनके अंदर की जो छोटी सी डंडी सी होती है, वो खड़ी हो जाती है, फ्राव में अच्छी नहीं लगती है तो इसलिए वीवर्स आप ये पैटल्स अलग-अलग करकर इनको लगाएं, अब थोड़े से इसमें आप लीव पी लगा दें, ताकि सेम एक जैसी लुक आए, ये देखें वीवर्स, ये मैंने कम्प्लीट कर लिए, इसके बाद ये नेट इसके उपर ऐसे प्रेस हो जाएगी और इसके बाद इस तरीके से आपको हमने बताया है, आप इसकी स्टेचिंग करें, वीवर्स हमेने इसकी सारी रफल्स त्यार कर लिए, यानि कि जो फ्रील है, इसमें मैंने धागा खेंच कर इसकी फ्रील को तयार कर लिए, इसकी बोडी की वेस्ट के मताबर, ये देखें कितनी सारी फलेयर है, उसके बाद ये मैं बोडी के साथ अटेच करूँगी, और इसके बाद इसका अम्रेला, ये देखें वीवर्स इस तरीके से मैंने आपको बताया था, सिलाई, आपने एक ही साइड के दोनों आ सेम इसी तरीके से दूसरी साइड के मैंने स्लिव्स ऐसे ही आर्म होल स्टिच किये थे, उसे भी इसी तरह आप सीधा करें, बाद में आईरन कर लिए अब देखें, इसको आप चाहें तो सिरे की सिलाई भी लगा सकती हैं, या दो तिन पॉइंट साइड पर लगा लें, इससे योगा आपको प्रेस करने की जरूरत नहीं होगी, कपड़ा अपनी जगा सेट हो जाएगा, और उसके बाद वीवर्स बोड़ी को फिरिल में अट करेंगे, तो कपड़ा अपनी जगा सेट होगा, तो नीचे की फिरिल बहुत नीट लगेगी, अगर हम बगार कच्छी सिलाई के लगाएंगे, तो हमारा कपड़ा इदर उदर हो सकता है, बिगनर्स के लिए ये टिप्स बहुत माकूल रहेगी, आप पहले कच्छी सिलाई लाजमी करें, बाग में नीचे की फिरिल को अटेच करें, वीवर्स बोडी को हमने गाउंड शेर में इसकी फिटिंग करनी है, सबसे पहले, फिर उसके बाद इसमें हमने स्टेप लगानी है, उसके बाद वीवर्स हमने नीचे की फिरिल को इसके साथ अटेच करना है, पहल उसके बाद जो हमने नीचे की फिलावर वाली फिरिल बनाई है मिरेला उसको उसके बाद थर्ड स्टेप हमारा कैन कैन का है हम उसमें आपको कैन कैन लगाने का तरीका भी दिखाती है पहले मैं इसको सिंपल तरीके से अटेच करके आपको दिखाती है यह देखें भी वर्ज मैंने तीन या चार इंच की स्त्रीप कोटन की कटिंग कर लिए उसके बाद उसमें मैंने जैसे स्कूर्ट सीते हैं बिङल्कूर उसी अंदाज में हाड नेट जो हाड नेट होती है जिसे हम कैने केन बोलते हैं बिल्कु स्टेट कपड़े में यानि के अमरेला लूक एरलाइन शर्ट की तरह मैंने नेट को कटिंग किया उसके बाद इसमें ये फिरिल को मैंने नाइफ प्लेट्स दे कर लगा दिया ये देखें विवर्स करीब करीब नाइफ प्लेट्स दे दियें काफी ज्यादा ताके हमारी ये हार नट इसके एकंकन तयार हो जाई ये बिल्कुल एजी तरीके से कंकन तयार होती है आप चितनी चाहें इसमें प्लेट्स दे लें और सबसे एंड पर आप ने जैसे फ्रील लगती है फ्रॉक में आपने उस तरीके से इसको उसके साथ अटैच करना है चाहे आप प्लेट्स भी दे सकती है चाहे आप पूरी पूरी इसकी बोडी की लेंद के मताबिक भी रख सकती है ये कोई इतना ज्यादा बड़ी बाद नहीं है इसकी प्लेट्स देख लें कैसे दीए मैंने आपको ये भी करीब से दिखा देती हूँ ताके आप ये मतलब कमर्स में ये ना पूछें आपने प्लेट्स कैसे दिये हैं ये देखें विवर्ज मैंने छोटी-छोटी सी प्लेट्स दे दिये हैं ताके नाइफ प्लेट इससे ये होगा काफी ज्यादा हार्ड नेट हमारी इसमें आ गई है तो वीवर्स आप मैं पूरे फ्राग की स्टीचिंग करकर आपको दिखाती हूँ अगर फिर भी आपको कोई चीज समझ में ना है आप कमर्स में पूछ लीजिएगा इसमें वीवर्स ये स्टीचिंग के बाद बहुत ही प्यारा फ्रॉक लग रहा है आपको यह ऐसा के नदर आ रहा है इसमें हमने इसमाम चीज़ें आपको डिटेल से बताई है इसकी कटिंग स्टीचिंग भी आपको बताई है यह हर तरस से राउंड शेप का है इसमें फिलावर मैंने गिलू गन की मदद से बहुत अच्छे से लगाई है और इसके अंदर की कैन कैन इसके अंदर लगने के बाद यह बार्बी और फैरी लुक दे रहा है बैक साइड देखें इसमें मैंने यह बैल लगा दिया नेट का इससे बच्ची की बोडी की वेस्ट की फिटिंग भी हो जाएगी और बैक साइड पर भी यह फिलावर बहुत ही प्यारे लग रहे है और जब यह बेबी पहनेगी इस फराग की लुक और भी ज्यादा अच्छी हो जाएगी यह रियल में इंतहाई ब्यूटिफुल फराग लग रहा है और उमीद करती हूँ आपको भी फराग इंशालला पसंद आएगा मेरी वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए लाइक कीजिए और कमेंट्स में जरूर बताइए आपको मेरी फराग की कटिंग टीचिंग और यह फैरी फराग बनाने का आइडिया कैसा लगा दौाओं में याद रखिए अल्ला पाक आप सबकी दौाएं कबूलो मनदूर फरमाए ओके अल्ला हाफीज कीज़ खिए लाद लगाएnd